अरस्तू यूनान के एक महान ग्रीक दार्शनिक और वैज्ञानिक थे। वे प्लेटो के सबसे श्रेष्ठतम शिष्यों में से एक थे। इसके साथ ही वे विश्व विजेता कहलाने वाले सिकंदर के भी गुरु थे। अरस्तू का मानना था कि पृथ्वी ब्रह्मांड के केंद्र में है और केवल चार तत्वों से बनी है: मिट्टी, जल, वायु और अग्नि। पढ़ाई के अंतिम वर्षों में वो स्वयं अकादमी में पढ़ने लगे। अरस्तू को उस समय का सबसे बुद्धिमान व्यक्ति माना जाता था, जिसके प्रशंसा स्वयं उसके गुरु भी करते थे। उन्होंने भौतिकी, गणित, नाटक, तर्कशास्त्र, नीतिशास्त्र, जीव विज्ञान, आध्यात्म, संगीत, कविता, राजनीतिशास्त्र समेत कई विषयों पर रचनाएं की थी। अरस्तू ने अपने महान विचार और शिक्षाओं से लोगों को जीवन में आगे बढ़ने का रास्ता बताया। तो आइए सुनते हैं महान विचारक अरस्तू के महान और प्रेरणात्मक विचारों के बारे में। धैर्य कड़वा होता है, पर इसका फल हमेशा मीठा होता है। एक मनुष्य के पास चाहे सब कुछ हो, लेकिन दोस्तों के बिना कोई भी जीना नहीं चाहेगा। जो सभी का दोस्त होता है वो किसी का दोस्त नहीं होता है। शिक्षा की जड़ें कड़वी होती हैं, लेकिन फल मीठे होते हैं। कोई भी गुस्सा हो सकता है, यह आसान है, लेकिन सही व्यक्ति से सही सीमा में, सही समय पर और सही उद्देश्य के साथ सही तरीके से क्रोधित होना सभी के बस की बात नहीं है और यह आसान नहीं है। लोकतंत्र तब होगा जब किसी अमीर की जगह कोई गरीब देश का शासक हो। क्रांति और अपराध की जनक गरीबी है। दोस्त क्या है? दो शरीर में आवास करने वाली एक आत्मा। युवा शीघ्रता से उम्मीद लगाते हैं, इसलिए वो आसानी से धोखा खाते हैं। एक निश्चित बिंदु के बाद धन का कोई अर्थ नहीं रह जाता। किसी इंसान का स्वभाव ही उसे विश्वसनीय और लोकप्रिय बनाता है, न कि उसकी संपत्ति। किसी विचार को अपनाए बिना उसे मानना किसी शिक्षित दिमाग का ही निशान है। अपने दोस्त का सम्मान करो, पीठ पीछे उसकी प्रशंसा करो और जरूरत पड़ने पर उसकी मदद करो। आलोचना से बचने का एक ही तरीका है, जीवन में कुछ मत करो, कुछ मत कहो और कुछ मत बनो। हम वही हैं जो हम बार बार करते हैं। श्रेष्ठता आपके काम में नहीं बल्कि आपकी आदतों में है।
बुरे व्यक्ति का मन सदैव पश्चाताप से भरा होता है। सबके साथ अच्छा व्यवहार सभी गुणों का सार है। अच्छी शुरुआत से ही हमेशा आधा काम हो जाता है। स्वयं को जानना ही ज्ञान की शुरुआत है। इंसान के सभी कार्य इन 7 कारणों में से किसी एक या अधिक वजहों से प्रेरित होते हैं: मौका, स्वभाव, मजबूरी या आवश्यकता, आदत, वजह, जुनून तथा प्रबल इच्छा। जिसने अपने दुश्मनों को पराजित किया उसे साहसी कहने के बजाय जिसने अपनी इच्छाओं को वशीभूत कर लिया है, मैं उसे साहसी और बहादुर कहूंगा, क्योंकि सबसे बड़ी जीत हम पर ही हमारी होगी। आशा जागते हुए देखा गया सपना है। ज्यादा काम वासना से क्या हासिल होता है? इससे ज्यादा प्यार होता है। हमारे जीवन के गहनतम अंधकार के वक्त हमें अपना ध्यान उजाला देखने पर केंद्रित करना चाहिए। महान विचार वाले मनुष्य को लोगों की सोच की बजाय सत्य की ओर अधिक ध्यान देना चाहिए। सीखना कोई बच्चों का खेल नहीं है। हम जीवन में बिना दर्द के कुछ भी नहीं सीख सकते हैं। मन की ऊर्जा ही जीवन का सार है। जो एक अच्छा अनुयायी नहीं बन सकता वो कभी अच्छा लीडर भी नहीं बन सकता। अच्छा लिखने के लिए खुद को एक आम मनुष्य की तरह व्यक्त करो, लेकिन सोचो एक चतुर व्यक्ति की तरह। प्रसन्नता ही जीवन का सही अर्थ और उद्देश्य है। यही मनुष्य के अस्तित्व का जीवन भर उत्कृष्ट ध्येय है।